जी नमस्कार दोस्तों, ज्ञानालय में आपका स्वागत है। और हम लोग तैयारी कर रहे हैं EMRS की। EMRS का कोई भी पोस्ट हो, TGT, PGT, hostel वाले, लैब अटेंडेंट, सब में कंप्यूटर आएगी, कंप्यूटर पूछा जाएगा। ICT के नाम से जो है सिलेबस दिया गया है। क्योंकि हम लोगों के पास अभी कोई प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर नहीं है EMRS का, क्योंकि इससे पहले EMRS के कोई इस तरह के एग्जामिनेशन हुए नहीं है, तो प्रैक्टिस करने में हम लोगों को दिक्कत आ रही है। तो प्रैक्टिस के लिए हम लोगों ने जो सोल्यूशन निकाला कि हम KVS के केंद्रीय विद्यालय के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं और NBS के और नवोदय विद्यालय के, नवोदय विद्यालय समिति और केंद्रीय विद्यालय समिति के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, हम उनकी प्रैक्टिस कर रहे हैं। क्योंकि सिलेबस, चूँकि सिलेबस EMRS का, NBS का और KVS का सिलेबस और पैटर्न ऑलमोस्ट सबका सेम है। सब में PGT, TGT, hostel warden, lab attendant, सबके यहाँ टीचिंग नॉन टीचिंग के पोस्ट KVS में भी निकलते हैं, NBS में भी निकलते हैं और अब EMRS में भी निकलते हैं। तो हम प्रैक्टिस के रूप में हम जो है KVS के और NBS के प्रैक्टिस कर रहे हैं। इससे पहले हम लोगों ने हिंदी और इंग्लिश का भी प्रैक्टिस कर लिया है और आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्यूटर जो प्रीवियस ईयर में पूछा गया है KVS के जो है PGT, TGT और PRT में, आज हम लोग जो है पार्ट वन में जो है 20 क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर के देखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। आप लोग ध्यानपूर्वक देखिएगा क्योंकि सिलेबस EMRS का, KVS का और NBS, NBS का सबका जो है मैच कर रहा है, मिल रहा है, तो हो सकता है कि क्वेश्चंस जो हैं यहाँ से उठा लिए जाएं, बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट भी होंगे या मिलते जुलते क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये हमारे लिए जो है ये प्रैक्टिस सेट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। Thesaurus treasures tool in MS Word use for. जो MS वर्ड में इसको जो है थीसॉरस टूल, थीसॉरस टूल का उपयोग किया जाता है, किस लिए किया जाता है? MS वर्ड अगर आप खोलेंगे तो आप जो है अगर फाइल वाले फोल्डर में जाके जाके देखेंगे तो आपको एक टूल मिलेगा, थिसॉरस टूल मिलेगा। थिसॉरस में क्या होता है, इसका यूज किस लिए किया जाता है? MS वर्ड में। MS वर्ड में जैसा कि जानते हैं, हम लोग जानते हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो है, ऑफिस में एक जो है पार्ट है MS वर्ड का। MS वर्ड है, MS एक्सेल है, MS पावर पॉइंट है। तो इस तरह से जो MS वर्ड है यानी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है जिसमें हम लोग डॉक्यूमेंट बनाते हैं, उसमें जो थिसॉरस टूल है, थिसॉरस टूल है उसका यूज किस लिए किया जाता है? स्पेलिंग सजेशन के लिए, सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स के लिए, करेक्शन, करेक्टिंग सेंटेंस के लिए एंड ग्रामर ऑप्शन के लिए यूज किया जाता है। ये बहुत टफ क्वेश्चन पूछ लिया गया है, इतना टफ पूछते नहीं लेकिन फिलहाल पूछ लिया गया तो हम लोगों को इसको देख लेना चाहिए। MS वर्ड का जो थिसॉरस टूल है वो जो है स्पेलिंग के लिए तो दूसरा टूल होता है, हम स्पेलिंग चेक चेक करने के लिए उसमें ऑप्शन आता है वो हम कर लेते हैं। इसका यूज जो करेक्टिंग सेंटेंस के लिए हम लोग ऑटो करेक्ट यूज करते हैं, हो सकता है स्पेलिंग के लिए, और इसके दोनों के लिए हम लोग ऑटो करेक्ट यूज कर लेते हैं। ये ऑटो करेक्ट नहीं है, ये थिसॉरस टूल है। थिसॉरस ग्रामर ऑप्शन के लिए भी इसका यूज नहीं होता है, इसका यूज किया जाता है सिनोनिम्स और एंटोनिम्स के लिए। अगर आपको जो है किसी शब्द का सिनोनिम्स या एंटोनिम्स चेंज करना है तो आप थिसॉरस टूल में जाके आप जो है किसी भी वर्ड का एंटोनिम्स या सिनोनिम्स देख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि what is the common between following. ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से क्या समानता है, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और Pinterest. Pinterest इन चारों में क्या समान है भाई? फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और पिंटरेस्ट हिंदी इंग्लिश दोनों में दे दिया है कि आप लोग जो है हिंदी मीडियम वाले भी समझ जाएं और इंग्लिश मीडियम वाले भी समझ जाएं। हिंदी वालों को ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत होती है क्योंकि जो कंप्यूटर के जो टर्म्स हैं, जो शब्दावली है, वो जो है ट्रांसलेट करते हैं, गूगल ट्रांसलेट से यूज करते हैं, तो आपको जो है पेस्ट का वो ट्रांसलेट करके दे देंगे चिपकाना, ठीक है, हिंदी में कहीं चिपकाना लिख देंगे तो आप समझ ही नहीं पाओगे कि भाई चिपकाना क्या होता है। चिपकाने का मतलब होता है पेस्ट। तो आप जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों पढ़ लीजिएगा, आपको थोड़ी सी आइडिया मिल जाएगा, आपको आंसर लगाने में, क्वेश्चन को पढ़ने और आंसर खोजने में आपकी मदद मिलेगी। हिंदी वालों के लिए वो ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि जो ट्रांसलेट होता है, क्योंकि क्वेश्चन पेपर बेसिकली इंग्लिश में ही बनते हैं, उसका फिर ट्रांसलेट करके जो है उसको और लैंग्वेज में बना दिया जाता है। हिंदी में बना देंगे और किसी और भाषा में बनना होता है तो उसमें बना देते हैं। और बेसिकली यूज करते हैं ट्रांसलेशन का, गूगल ट्रांसलेट यूज कर लेंगे या किसी और का यूज कर लेंगे। तो चलिए देखते हैं कि ये पूछा जा रहा है कि फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, पिंटरेस्ट में क्या कॉमन क्या है, क्या समानता क्या है। तो सब के सब सोशल मीडिया साइट है, इसमें कोई इतनी बड़ी चीज़ तो है नहीं। फेसबुक भी सोशल मीडिया साइट है, ट्विटर भी यही है, इंस्टाग्राम भी यही है, पिंटरेस्ट भी यही है। तो पहला ऑप्शन ये दिया गया कि all are accessible from dark web. Dark web सभी को डार्क वेब से एक्सेस किया जा सकता है। भाई डार्क वेब से तो कुछ भी एक्सेस कर सकते हो, लेकिन ये है नहीं। डार्क वेब का मतलब क्या होता है? जो वेब का यानी इंटरनेट की जो डार्क साइड है, जो अपराधियों का क्षेत्र है, जो हैकर्स का क्षेत्र है, ये सब डार्क वेब का जो क्रिमिनल वाला पॉइंट है। जैसे सबके लिए एक्सेसिबल डार्क वेब नहीं होता है। डार्क वेब पे सब कुछ मिल जाता है, आपका यूजर नेम, पासवर्ड, यहाँ तक कि सब कुछ वहाँ पे अवेलेबल होता है। आपको किसी का भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, सब कुछ डार्क वेब पे आप पैसा दीजिए और पा जाएंगे। वहाँ पे जो है शस्त्र भी मिलते हैं, अस्त्र शस्त्र, ड्रग्स, कुछ भी जो है सारा चीज़ जिस चीज़ में जो होता है, ये दुनिया जो डार्क जो दुनिया है इंटरनेट की, ये डार्क दुनिया है, ये सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल है। अगर आप देखोगे तो इसको आप जो कह सकते हो कि ये डार्क साइड है इंटरनेट का। तो डार्क वेब पे आप कुछ भी खरीद सकते हैं, लेकिन आप एक्सेस नहीं कर सकते, वो एक्सेस देते नहीं ऐसे, क्योंकि उनको भी पता है कि जो है सारे लोग जो है इस पर पुलिस और बाकी जो भी खुफिया एजेंसी हैं वो सब खोजते रहते हैं कि कौन बेच रहा है, कौन क्या चीज़ कर रहा है। तो वहाँ पायरेटेड सीडी से लेके सब कुछ वहाँ गांजा गांजा भांग सब कुछ आर्डर मिल जाता है। आप दीजिए आर्डर, वहाँ पे मिल जाएगा, लेकिन एक्सेसिबल जो है आम लोगों के लिए नहीं होता है। उसके एक्सेस करने का भी एक तरीका है, उसके लिए आपको टोर और बाकी चीज़ें यूज करनी पड़ती हैं। तो सिंपल तरीके से आप वहाँ तक नहीं पहुँच सकते हैं। तो ये नहीं है, फेसबुक ट्विटर सब सोशल मीडिया साइट है। All are the social networking site. जी हाँ, सब के सब social media social networking site है। सोशल सोशल साइट क्या होते हैं भाई? सोशल नेटवर्किंग, सोशल मीडिया का मतलब वो आप वहाँ पे जो है अपनी इन्फॉर्मेशन, कोई भी इन्फॉर्मेशन, अपने विचार, अपने फोटो वीडियो वो शेयर कर सकते हैं, दोस्त बना सकते हैं, फॉलो फॉलो लाइक शेयर ये कर सकते हैं। तो ये चीज़ क्या है, सारे के सारे क्या है, सब सोशल नेटवर्किंग साइट हैं। All are news website and all are banned website. Ban तो है ही नहीं, कोई नहीं बैन है। न्यूज वेबसाइट ये है नहीं, तो राइट आंसर आपका होगा कि फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, पिनरेस्ट, इन सब में क्या कॉमन है, सब के सब सोशल नेटवर्किंग साइट हैं। अब आ गया अगला क्वेश्चन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से पूछ लिया गया है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में निम्नलिखित में से विज्ञान और इंजीनियरिंग है। ये पूछा जा रहा है कि आर्टिफिशियल इंजीनियरिंग एक तरह का साइंस भी है और एक तरह से इंजीनियरिंग भी है। किस लिए? मेकिंग इंटेलिजेंट मशीन, बुद्धिमान मशीन बनाने के लिए। Making a computers think like human, एक कंप्यूटर जो इंसानों की तरह सोचता है उसको बनाने के लिए। तो ये पूछा जा रहा है कि इसमें कौन-कौन से विकल्प सही हैं, ये विकल्प सही सही कि दोनों सही है कि कोई नहीं सही है, ये इसमें पूछा जा रहा है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हम सभी जानते हैं। आर्टिफिशियल मतलब होता है कृत्रिम और इंटेलिजेंस का मतलब होता है बुद्धिमत्ता। बुद्धिमत्ता होती है, ऐसा माना जाता है कि जो ह्यूमन की तरह, जो मनुष्य की खोपड़ी है, मनुष्य का जो दिमाग है, उस तरह से सोचने वाली जो भी मशीन हम बना दें उसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहा जाता है। मतलब होती मशीन है लेकिन सोचती, बोलती, दिखती सब कैसे हो सकता है, वो म-, वो होता है, वो ह्यूमन की तरह होता है, इंसानों की तरह होता है। आप ले लीजिए जैसे इसका चैट जीपीटी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे काम करता है, गूगल का बार्ड, उस पर आप सर्च करिए, उसको आप देखिएगा, वो भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे काम करता है। तो ये सब क्या होते हैं, मशीन है लेकिन सोचती और जवाब देंगी। आप ये लगता है कि जैसे ये ह्यूमन बोल रहा है, ठीक है, कोई इंसान बोल रहा है। तो इस तरह से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कृत्रिम बुद्धिमत्ता क्या करता है, इंटेलिजेंट मशीन बनाने के काम में आते हैं। हाँ, क्यों नहीं आएगा, बना सकते हैं, इससे अच्छी मशीन बनती है। Making computer think like computer भी इससे बना सकते हैं, जो कि ह्यूमन की तरह, मनुष्यों की तरह सोचती है। तो दोनों ऑप्शन ए और बी सही हैं। अब आ जाते हैं चौथे पे कि which of the following font effect is available in M S PowerPoint. PowerPoint M S PowerPoint के फॉन्ट डायलॉग बॉक्स में कौन से इफेक्ट, फॉन्ट इफेक्ट अवेलेबल हैं। अगर आप लोग जो है इसको चेक कर लीजिएगा एक बार, अगर आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर होगा तो एक बार पावर पॉइंट खोल के आप जो है फॉन्ट वाले उसमें चले जाना, फॉन्ट वाला जो मेनू होता है उसमें चले जाइएगा। फॉन्ट में अगर आप इफेक्ट देखोगे तो क्या है, यहाँ पे सब कुछ आपको मिल जाएगा। ये टेक्स्ट हो गया, फॉन्ट स्टाइल, फॉन्ट साइज, आपका font colour, underline style, underline colour हो गया। जो इफेक्ट यहाँ पे दे रहा है ना, ये पूछा जा रहा है कि फॉन्ट इफेक्ट में क्या-क्या आपको मिल जाएगा। फॉन्ट इफेक्ट में आपको ये चीज़ मिल जाएगी, स्ट्राइक थ्रू मिल जाएगा, डबल स्ट्राइक थ्रू मिल जाएगा, सुपर स्क्रिप्ट एंड सब स्क्रिप्ट, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। स्मॉल कैप्स, ऑल कैप्स, ये सारा इफेक्ट आपको, इतना इफेक्ट आपको फॉन्ट वाले में जो डायलॉग बॉक्स है एम, एम एस पावर पॉइंट का फॉन्ट डायलॉग बॉक्स में जो इफेक्ट आपको ये सारे मिल जाएंगे। शैडो इसमें नहीं मिलता है, स्ट्राइक थ्रू यहाँ पे लिखा हुआ है, स्ट्राइक थ्रू फॉन्ट इफेक्ट आपको मिल जाएगा। अंडरलाइन भी जो है इस इफेक्ट में नहीं है, यहाँ पे अलग से दिया गया है, लेकिन ये इफेक्ट में नहीं है, इम्बॉस भी इसमें नहीं है। तो राइट आंसर हो जाएगा स्ट्राइक थ्रो। स्ट्राइक थ्रो का मतलब होता है बीच से ऐसे काट दिया जाता है, बीच में आपने लाइन देखा होगा, ये कभी-कभी कहीं पे होता है double strike throw. Double strike throw में मतलब किसी शब्द को दो बार काट, काट दीजिए, इस तरह से दो लाइन बीच में काट दीजिए तो उसको कहते हैं डबल स्ट्राइक। और सिंगल अगर कटा हुआ हो तो उसको कहते हैं स्ट्राइक थ्रो। तो किसी शब्द को बीच से काटने के लिए जो है इसका इफेक्ट यूज किया जाता है। सुपर स्क्रिप्ट का मतलब होता है जैसे अगर आपको ओ टू लिखना हो, ठीक है, अगर आपको जो है स्क्वायर लिखना हो किसी चीज़ का, मान लीजिए जो है आपका दो का स्क्वायर लिखना है, ठीक है, तो ये जो लिखा हुआ है इसको कहते हैं सुपर स्क्रिप्ट। और अगर आपको नीचे कहीं लिखना है तो इसको कहते हैं सब। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। ऊपर वाले को जो अगर किसी शब्द के ऊपर कोई शब्द लिखते हैं तो हम उसको कहते हैं कि भाई वो सुपर स्क्रिप्ट है, और अगर हम उसको नीचे लिख रहे हैं तो उसको हम सब स्क्रिप्ट कहते हैं, और किसी शब्द को बीच से काट दीजिए तो उसको हम कहते हैं स्ट्राइक थ्रो। तो जो एम एस पावर पॉइंट का डायलॉग फॉन्ट डायलॉग बॉक्स है उसमें जो इफेक्ट अवेलेबल है वो इस, इस ऑप्शन से स्ट्राइक थ्रो का आपको मिल जाएगा। चलिए यहाँ पे पांचवा क्वेश्चन दिया है, fill in the blank, fill in the blank are the smallest and largest font size available in font size tool for formatting tool bar in M S Office. M S Office में ये पूछा जा रहा है कि जो फॉन्ट की साइज होती है सबसे बड़ा साइज और सबसे छोटी साइज क्या होती है। तो सबसे छोटा जो होता है फॉन्ट का साइज आठ से लेके बहत्तर तक होता है। सबसे छोटा साइज फॉन्ट का आठ हो जाएगा और सबसे बड़ा आप उसको कर सकते हैं बहत्तर पे। अगर आप जाएंगे तो फॉन्ट साइज पे आप जाके खोलेंगे तो ये ड्रॉप मेनू आपको देखेगा, तो इसमें आपको सबसे छोटे नंबर पे आठ मिलेगा और सबसे बड़ा बहत्तर नंबर मिलेगा। तो हो गया आठ और बहत्तर। तो सबसे छोटी फॉन्ट साइज जो है एम एस ऑफिस में कोई भी आप सॉफ्टवेयर खोल लीजिए, चाहे एम एस ऑफिस खोल आप एम एस ऑफिस में चाहे आप एम एस वर्ड खोल लीजिए, पावर पॉइंट खोल लीजिए या एक्सेल खोल लीजिए, साइज आपको सबको वही आठ से लेकर बहत्तर के बीच में मिलेगा। तो फॉन्ट का साइज आप इससे ज़्यादा बड़ा या छोटा, आठ से छोटा नहीं कर सकते और बहत्तर से बड़ा नहीं कर सकते। चलिए अगला देखते हैं। Input devices most commonly used on laptops for routine operation. ये पूछा जा रहा है कि इनपुट डिवाइस नियमित संचालन के लिए लैपटॉप पर सबसे अधिक उपयोग किए जाने वाला इनपुट डिवाइस क्या है। इनपुट डिवाइस वो होती है कोई भी ऐसी चीज़ जिससे हम इंफॉर्मेशन अंदर कंप्यूटर में भेजते हैं उसको इनपुट डिवाइस कहते हैं। हम कंप्यूटर में कुछ भी भेज रहे हैं, कोई भी इंफॉर्मेशन भेज रहे हैं, हम चाहे टेक्स्ट भेज रहे हों, चाहे कोई कमांड भेज रहे हों, चाहे वीडियो भेज रहे हों, चाहे ऑडियो भेज रहे हों, चाहे साउंड भेज रहे हों, तो जो चीज़ हम भेज रहे हैं, जिस चीज़ से इनका मतलब होता है अंदर जाना, तो हम जो भी चीज़ कोई भी इंफॉर्मेशन जो कंप्यूटर के अंदर भेजने के लिए यूज होती है उसको इनपुट डिवाइस कहते हैं। सबसे ज़्यादा हम कीबोर्ड और माउस का ही यूज होता है, चाहे कंप्यूटर ले लो चाहे लैपटॉप ले लो, बिना कीबोर्ड के और बिना माउस के काम जो है हो नहीं पाता। तो सबसे कॉमनली यूज इनपुट डिवाइस यही है, कीबोर्ड और माउस।
बाकी और ऑप्शन देख लीजिए, C D ROM, C D ROM and keyboard इतना ज़्यादा यूज नहीं होता, माउस और पेन ड्राइव ये भी उतना यूज नहीं होता, कीबोर्ड एंड स्क्रीन, स्क्रीन तो है नहीं, स्क्रीन आउटपुट डिवाइस होती है। तो ये हो गया सारा का सारा गलत कर दीजिए। जो सबसे ज़्यादा यूज होता है किसी भी लैपटॉप या कंप्यूटर में इनपुट डिवाइस के रूप में वो कीबोर्ड और माउस होता है। कीबोर्ड में भी हम क्या करते हैं, इनपुट ही तो करते हैं। अगर हमको टाइप करना है तो कोई इन्फॉर्मेशन अगर हम कंप्यूटर में डालना होता है तो हम कीबोर्ड से डाल सकते हैं या माउस से हम उसको डाल सकते हैं, उसको माउस से पॉइंटिंग डिवाइस के रूप में यूज कर सकते हैं, किसी को पॉइंट जो है कंप्यूटर स्क्रीन पर पॉइंट करने के लिए। तो सबसे ज़्यादा यही दोनों जो है इनपुट डिवाइस यूज होती हैं। Which of the following features is use to apply motion effect in between a slide exit and other slide enters. ये कह रहा है कि जो पावर एम एस पावर पॉइंट होती है, एम एस पावर पॉइंट में ही ट्रांजिशन यूज होते हैं। तो ये पूछ रहा है कि एक स्लाइड के बाद जब दूसरी स्लाइड आती है तो उसके बीच में जो मोशन आता है, जो मोशन इफेक्ट आता है, उसको क्या कहते हैं। निम्नलिखित में से किस विशेषता का उपयोग एक स्लाइड के निकास और दूसरे के प्रवेश के बीच में गति प्रभाव को लागू करने के लिए किया जाता है? Animation scheme, slide design, slide transition या फिर एनिमेशन ऑब्जेक्टिव्स। तो स्लाइड ट्रांजिशन अगर आप जाओगे उसमें जो एनिमेशन आता है ना स्लाइड, एक स्लाइड के बाद दूसरे स्लाइड के बीच में M S, M S power point में, उसको स्लाइड ट्रांजिशन कहते हैं। जैसे अभी मैं दिखाता हूँ, ये मेरा जो प्रेजेंटेशन है ये पावर पॉइंट पे ही बना हुआ है। अब मैं ये सतवें क्वेश्चन पे हूँ, आठवें क्वेश्चन पे जाने के लिए मैं एक ट्रांजिशन का यूज कर रहा हूँ, स्लाइड ट्रांजिशन का यूज कर रहा हूँ, जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। चलिए देखते हैं कैसे होता है ट्रांजिशन। ये, ये रहा, ठीक है, पीछे आ जाते हैं एक बार फिर से चलते हैं। ये है स्लाइड ट्रांजिशन, चली गई। तो एक बार जो है वो स्लाइड ट्रांजिशन हुआ, जो कलर हमारा चेंज हुआ था वो क्या था, वो स्लाइड, स्लाइड ट्रांजिशन था। हम सात से जो है आठवें पे आ गए, तो क्या हुआ था, ट्रांजिशन हुआ था। एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड में गए तो जो मोशन थोड़ा सा आया ना, उसमें गति आ गई, उस गति को ही स्लाइड ट्रांजिशन कहते हैं। आठवां क्वेश्चन ये है कि which of the following are Indian IT companies. भारतीय आईटी कंपनी इसमें कौन सी है? इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की कंपनी भारत में कौन सी है? कई सारी कंपनी है जो इंडियन है, जैसे विप्रो है, टीसीएस है, या सीएल है, ये सब इंडियन कंपनी है। बाकी और सब जो है वो बाहर की हैं, अमेरिका की हैं और अदर कंट्रीज़ की हैं। तो ये पूछा जा रहा है कि इसमें इंडियन आईटी कंपनी कौन सी है? Intel, S C L. S C L तो इंडियन है, एस सी एल जो है शिव नादर की कंपनी है, इंडियन है, लेकिन इंटेल नहीं है। इंटेल कहाँ की है? इंटेल अमेरिका की कंपनी है। इंटेल आई कोर सुने ना, ये प्रोसेसर बनाती है। इंटेल क्या बनाती है? प्रोसेसर बनाती है। कहते हैं ना आई फाइव लगा है कि नहीं, आई सेवन लगा है कि नहीं, तो आई फाइव, आई सेवन ये सब क्या है भाई? Intel I seven, I four, ये सब प्रोसेसर हैं जो इंटेल बनाती है। इंटेल अपने यहाँ की कंपनी नहीं है, अमेरिका की कंपनी है। अपने यहाँ अभी तक प्रोसेसर, इंडियन प्रोसेसर अभी तक बना ही नहीं है।
बहुत सारी जो है आई आई टीज़ लगी हुई हैं, बहुत सारी कंपनी लगी हुई हैं कि इंडिया में जो है प्रोसेसर, भारतीय प्रोसेसर बन जाए, लेकिन अभी तक हम जो है कोई ऐसा इस तरह का कंप्यूटर प्रोसेसर बना नहीं पाए हैं। चल रहा है, प्रयास चल रहा है, हो सकता है कि जल्दी हम इस पर सफल हो जाएं। एच सी एल और T C S, T C S Tata consultancy services, Tata की ग्रुप की कंपनी है, और एच सी एल ये दोनों जो है इंडियन कंपनी है। डेल जैसा कि हम सभी जानते हैं, डेल का लैपटॉप आता है, डेल का कंप्यूटर आता है, ये अमेरिका कंपनी है, इंडियन नहीं है। टी सी एस तो इंडियन है। इंटेल फिर आ गया, विप्रो इंडियन है लेकिन इंटेल नहीं है। ये जो एच सी एल और टी सी एस है ये दोनों जो है इंडियन कंपनी है। तो एच सी एल हो गया, टी सी एस हो गया, विप्रो हो गया, तो ये सब इंडियन कंपनीज हैं। चलिए, the given of the following pairs, इसमें पूछा जा रहा है कि कौन सा इसमें पेयर सही है, कौन सा जोड़ा इसमें सही है, ये पूछा जा रहा है। इसमें कौन कौन सा सही है ये पूछा जा रहा है। Which of above is odd, odd pair, ये पेयर बना दिया गया। इसमें कह रहा है कि कौन सा जोड़ा बेमेल है, मतलब जो कौन सा इसमें गलत पेयर है, पेयर है। वाईफाई, वाईफाई मॉडेम, अगर वाईफाई चाहिए मॉडेम जोड़ लीजिए, जो दोनों इंटरनेट से जुड़ा हुआ है, मॉडेम भी इंटरनेट के जोड़ने के काम आता है, इससे जोड़ सकते हैं, वाईफाई से जो है इसका काम हो जाएगा। क्रोम का केबल से कोई मैच नहीं है, क्रोम तो यार क्रोम ब्राउजर हो गया, गूगल का ब्राउजर है क्रोम ब्राउजर, केबल तो तार हो गया ना भाई, तो ब्राउजर का केबल से कोई मतलब तो आ नहीं रहा, तो बेमेल जोड़ा तो यही है। फाइल हार्ड ड्राइव में, हाँ फाइल हम हार्ड ड्राइव में ही सेव करते हैं, और क्या उसमें क्या दिक्कत है। चार्जिंग के लिए केबल चाहिए, ये भी राइट आंसर। तो जो बेमेल जोड़ा यही है, क्रोम और केबल। भाई क्रोम का केबल से कोई मतलब जुड़ ही नहीं रहा है, क्रोम ब्राउजर है और केबल तो तार है, तो ये बेमेल जोड़ा आपका ये हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि which of the following option is use to move data from one place to another in a document. M S office में ये कहा रहा है कि एम एस ऑफिस में किसी दस्तावेज को यानी किसी डेटा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए किस विकल्प का प्रयोग किया जाता है। यहाँ देखिए चिपकाना लिख दिया है, पेस्ट को हिंदी ट्रांसलेशन इसने क्या किया है, चिपकाना, और कट और पेस्ट को क्या है इसने लिया, काट कर चिपकाना। कट का मतलब काट, कॉपी का मतलब प्रतिलिपि। इसीलिए कह रहा हूँ कि जो हिंदी मीडियम वाले होंगे एक बार इंग्लिश का कंप्यूटर, विशेष रूप से कंप्यूटर के क्वेश्चंस जो है इंग्लिश में भी देख लीजिएगा। तो ये कह रहा है कि एम एस वर्ड में किसी जो है डेटा को एक जगह से, मान लीजिए यहाँ पे कोई डेटा है, हमको यहाँ पे लेके जाना है, तो हम क्या करते हैं भाई, या कट या पेस्ट कर दीजिए, कट पेस्ट कर दीजिए या कॉपी पेस्ट कर दीजिए, कट पेस्ट कर दीजिए या कॉपी पेस्ट कर दीजिए। दो ऑप्शन है डेटा को यहाँ से उठा के दूसरी जगह ले जाने के लिए। कट पेस्ट, तो यहाँ पे राइट आंसर पेस्ट करेंगे तो होगा नहीं, पहले आपको कॉपी करना पड़ेगा, कट से काम नहीं चलेगा, कॉपी से भी काम नहीं चलेगा। तो राइट आंसर है कि अगर एम एस ऑफिस में आपको डेटा को, किसी भी डेटा को एक जगह से ले जाके दूसरे लगाना ले जाना है तो या आप तो या तो कॉपी पेस्ट कर दीजिए या कट पेस्ट कर दीजिए, इससे आपका काम हो जाएगा।
ग्यारहवां क्वेश्चन है कि which of the following task can be done using M S Excel. ये पूछा जा रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट का एक्सेल जो है सॉफ्टवेयर है उससे हम क्या-क्या काम कर सकते हैं। प्रिपेयरिंग स्टूडेंट रिजल्ट, हाँ भाई इसमें एक्सेल में क्या होता है, एक्सेल में भाई जो ये सीट ही तो होते हैं भाई, रो एंड कॉलम होते हैं। रो और कॉलम में हमको जो भी बनाना है वो हम बना सकते हैं। हम किसी भी स्टूडेंट के रिजल्ट्स सारे एक्सेल सीट में ही बनते हैं भाई, एक्सेल सीट में ही हम रिजल्ट बनाते हैं। यहाँ पे जो है स्टूडेंट का नाम, नंबर, सीरियल, ठीक है, रोल नंबर, कितना नंबर पाया, ये एक्सेल सीट में ही बनता है रिजल्ट। फिर आ जाएंगे storing names of Indian classical singers with gharanas, ये भी हम स्टोर कर सकते हैं, क्या दिक्कत है एम एस एक्सेल में। यहाँ पे नाम लिखिए, यहाँ पे उसका घराना लिख दीजिए, एक्सक्यूज मी, घराना लिख देते हैं तो ये भी कर सकते हैं। प्लेइंग म्यूजिक वीडियो, भाई प्लेइंग म्यूजिक वीडियो एक्सेल में म्यूजिक वीडियो कहाँ चलता भाई, एक्सेल में तो भाई यार वही हम फार्मूला का यूज कर सकते हैं। टेबल जैसा कोई चीज़ हमें एक्सेल में पावर रो एंड कॉलम में कोई चीज़ बनाती है, हम उसके लिए इसका यूज करते हैं। प्लेइंग म्यूजिक वीडियो इसमें काम नहीं करता, तो राइट आंसर आपके दो हैं, एक तो पहला ऑप्शन और बी, और यही दो ऑप्शन सही हैं, तो ए और बी इसमें सही है, सी जो है गलत है, तो राइट आंसर हो जाएगा वन। चलिए अगला देखते हैं। बीजीए का फुल फॉर्म पूछा गया है। बीजीए क्या है भाई, वीडियोग्राफिक अरे, वोलाटाइल इसका मतलब नहीं होता, वीडियोग्राफिक एडाप्टर भी नहीं हो गया, video graphics array and visual graphic array, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा वीडियो ग्राफिक्स अरे। बीजीए क्या होता है कि एक कनेक्टर जैसा होता है जो वीडियो को डिस्प्ले, वीडियो डिस्प्ले जोड़ने के काम आता है। आईबीएम ने जो है इंटरनेशनल इंटरनेशनल बिजनेस मशीन जो आईबीएम अमेरिका की कंपनी है उसने सबसे पहले जो है बीजीए को बनाया था। एक कनेक्टर, एक वीडियो कनेक्टर की तरह काम करता है, जिसका पूरा नाम है, पूरा फुल फॉर्म है वीडियो ग्राफिक्स अरे। तेरहवां क्वेश्चन है कि devices that enter information into computer and communicate it with it are called device. ये पूछा जा रहा है कि ऐसे डिवाइस जो इंफॉर्मेशन को कंप्यूटर में डालने के काम आते हैं और फिर वो आपस में एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं, एक दूसरे से संचार करते हैं, उन डिवाइस को क्या कहा जाता है। हमने कहा ना भाई, कोई भी चीज़ जो इंफॉर्मेशन कंप्यूटर में भेजने के लिए यूज की जाती है उन सबको इनपुट डिवाइस कहते हैं। इन मतलब अंदर डालना, तो कंप्यूटर के अंदर में कोई भी इंफॉर्मेशन डालने के लिए हम जिस भी डिवाइस का प्रयोग करते हैं, चाहे हम कीबोर्ड यूज कर रहे हों, चाहे हम माउस यूज कर रहे हों, वो सब के सब इनपुट डिवाइस होते हैं। और अगर हम कोई इन्फॉर्मेशन बाहर निकाल रहे हैं, कंप्यूटर से बाहर कोई चीज़ निकाला, मान लीजिए हमने यहाँ पे एक वो लगा रखा है, एक प्रिंटर लगा रखा है। प्रिंटर क्या करेगा भाई, प्रिंटर जो है, जो हमारा कोई भी चीज़ कंप्यूटर में इंफॉर्मेशन हम उसको प्रिंट निकाल सकते हैं, उसको बाहर निकाल सकते हैं, कोई इन्फॉर्मेशन बाहर आ जाएगी। तो इस तरह के डिवाइस आउटपुट डिवाइस कहलाते हैं। तो यही पूछा जा रहा है कि ऐसे डिवाइस जो इन्फॉर्मेशन को कंप्यूटर में इंटर करने के लिए प्रयोग किए जाते हैं उनको क्या कहते हैं? आउटपुट होगा ना, ये सारा का सारा राइट आंसर आपका हो जाएगा इनपुट। इनपुट का, इनपुट डिवाइस का ही प्रयोग किया जाता है कि किसी भी इंफॉर्मेशन को कंप्यूटर में डालने के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे फिल इन the blank दिया है, is use to carry digital data on analogues line. ये पूछा जा रहा है कि कौन सी ऐसी चीज़ है जिसका यूज किया जाता है डिजिटल डेटा को एनालॉग्स लाइन में ले जाने के लिए, वो एनालॉग सिग्नल कहलाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Action of using mouse to move an item on computer screen to a new location is called. ये पूछ रहा है कि जो स्क्रीन होती है, स्क्रीन पे अगर कोई यहाँ पे एक आइकन बना हुआ है, इसको हमें माउस से मूव करना है तो हम इसको कैसे यहाँ से उठा के हमको यहाँ इस कोने पे लाना है, तो हम क्या करते हैं भाई, उस पर क्लिक करते हैं और फिर वो बटन, राइट वाला बटन दबा के उठा के ला के यहाँ पे छोड़ देते हैं। इसको कहते हैं घसीट के जो है ला के यहाँ पे छोड़ दो, घसीटना, घसीट के छोड़ दो, तो इसको कहते हैं ड्रैग एंड ड्रॉप। ठीक है, कॉपी एंड पेस्ट तो अलग चीज़ है, कॉपी एंड पेस्ट से आप यहाँ से कॉपी करिए, यहाँ पे पेस्ट कर दिए, यहाँ पे आ जाएगा। लेकिन स्क्रीन पे अगर नए लोकेशन पे हम क्या कहते हैं, माउस के रूप में हम जो है क्या करते हैं कि भाई उस आइकन पे क्लिक करते हैं, उसी पे राइट क्लिक करे रहते हैं, फिर उठा के लाके यहाँ पे छोड़ देते हैं, अपने आप वो चीज़ ड्रैग एंड ड्रॉप हो जाती है। तो राइट आंसर हो जाएगा drag and drop. Which of the following options contain extensions of MS Office files. MS Office files का एक्सटेंशन यहाँ पूछा जा रहा है। एक्सटेंशन फाइल एक्सटेंशन का क्या मतलब होता है भाई, डॉट के बाद जो भी चीज़ लगती है, जैसे कोई भी जो होता है डॉक्स, ठीक है, डॉट कॉम एक्सटेंशन ये तो डोमेन है, लेकिन डॉट के बाद किसी भी फाइल के बाद जो शब्द लगा होता है ना डॉट के बाद, तो उसको कहते हैं उस फाइल का वो एक्सटेंशन होता है। एक्सटेंशन का प्रयोग किया जाता है, उसे हमें पता चल जाता है कि ये किस तरह की फाइल है। अगर डॉक्यूमेंट होगा, एम एस डॉक्यूमेंट का फाइल होगा तो उसमें डॉक्स लिखा होगा, लास्ट में डॉक्स होगा। अगर पीडीएफ होगा तो डॉट पीडीएफ लगा होगा उस फाइल नेम में, पीडीएफ, तो हमें पता चल जाता है कि वो कौन सी फाइल है। उस एक्सटेंशन से हमें वो चीज़ पता चल जाती है कि वो किस तरह की फाइल है। तो एम एस ऑफिस में हमें क्या क्या मिल सकता है, हमें डॉक मिलेगा, एम एस डॉक, हमें क्या मिलेगा, एक्सेल का जो है अलग जो है वो मिलेगा, एक्सेल, एक्सेल का हमें अलग वो मिलेगा, एक्सटेंशन मिलेगा। पावर पॉइंट का हमें पीपीटी का अलग जो है एक्सटेंशन मिलेगा। तो तीन तरह के एक्सटेंशन जो है मेनली हमको मिलेंगे, X L S X, docs and P D F. P D F जो है इसका पार्ट है ही नहीं है। एम एस ऑफिस में कहीं पे पीडीएफ जो है कोई ना पीडीएफ उसमें रीडर दिया है, ना कोई पीडीएफ क्रिएटर दिया गया है। एम एस ऑफिस में पीडीएफ का कोई सॉफ्टवेयर है ही नहीं। तो जहाँ पे भी पीडीएफ आपको दिख रहा हो, पीडीएफ तो पहले हटा दीजिए, पीडीएफ पीडीएफ ये हटा दीजिए सबके सब।
तो हमारा बचता है ऑप्शन नंबर दो, एक्स एल एस एक्स, ये हो गया एक्सेल का, पावर पॉइंट एक्सेल का जो है फाइल एक्सटेंशन। डॉक एक्स ये जो है एम एस डॉक्यूमेंट का है, और पीपीटी जो है, पीपीटी एक्स जो है ये पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन का फाइल एक्सटेंशन है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा दूसरा। चलिए जो है सातवां क्वेश्चन, सत्रहवां क्वेश्चन देखते हैं कि numeric data entered in worksheet of M S Excel उसको कहाँ पे अलाइंड होता है <coughs> बाय डिफ़ॉल्ट। ये पूछा जाता है, पूछ रहा है कि जो एम एस एक्सेल होता है इसको हम क्या कहते हैं, रो एंड कॉलम जो होता है इसको कहते हैं वर्कशीट। वर्कशीट मतलब जिस पे हम काम कर रहे हैं। अब ये कह रहा है कि जो न्यूमेरिक डेटा होता है वो हम बाय डिफ़ॉल्ट किस तरफ अलाइन होता है। अलाइन मतलब इधर राइट होता है कि लेफ्ट होता है कि जो है बीच में सेंटर में होता है, ठीक है, ये पूछा जा रहा है। न्यूमेरिक डेटा हमेशा अगर आप एंट्री करोगे, एम एस एक्सेल में एंट्री करोगे, किसी भी सेल में एंट्री करोगे तो ये इधर से शुरू होता है लिखना, इधर से लिखता है, राइट से लिखना शुरू होता है। लेकिन अगर आप कोई जो है अल्फा अल्फ़ाबेट लिखोगे तो वो शुरू होता है लेफ्ट साइड से। देखिए इसका अलाइनमेंट ही होता है, टेक्स्ट बाय डिफ़ॉल्ट जो होते हैं वो लेफ्ट की तरफ से शुरू होते हैं, यहाँ से ए बी सी ऐसे लिखाएगा। लेकिन अगर आप इसी में नंबर डालोगे तो यहाँ से ये लिखना शुरू करेगा, एक दो तीन, इस तरह से, इस तरह से लिखना शुरू होगा, एक दो तीन। तो न्यूमेरिक डेटा जो है, जो बाय डिफ़ॉल्ट जो अलाइनमेंट होता है वो राइट किसी भी सेल के राइट साइड में होगा, इस तरफ से लिखना शुरू होता है न्यूमेरिक डेटा। लेकिन अल्फ़ाबेट जो होता है वो लेफ्ट की तरफ से लिखाना शुरू होता है। अगर एक बार इसको आप जो है एम एस एक्सेल अगर आपके पास चाहे मोबाइल में हो चाहे जो आपके कंप्यूटर लैपटॉप में, एक बार जो है इसको लिख के चेक करिएगा, देखिएगा कि जो अलाइनमेंट कहाँ से शुरू हो रहा है, लिखना कहाँ से शुरू हो रहा है, राइट से लिखना शुरू हो रहा है कि लेफ्ट से शुरू हो रहा है। राइट आंसर आपका हो गया राइट। चलिए, which of the following task is possible in slide show of PowerPoint. ये कह रहा है कि जो पावर पॉइंट है, माइक्रोसॉफ्ट का पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन है, जो पीपीटी, ये हमारा पीपीटी भी इसी पे बना हुआ माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट पे। तो ये जो पीपीटी बनता है इसमें हम क्या-क्या कर सकते हैं, क्या-क्या चीज़ पॉसिबल है, कौन-कौन से टास्क, कौन-कौन से काम हम कर सकते हैं। Browsing a website, playing a YouTube video, preparing a result of class. <clears throat> तो इसमें हम क्या-क्या कर सकते हैं। ब्राउजिंग वेबसाइट <clears throat> कर सकते हैं, वैसे इसमें ऑप्शन तो ऐसा नहीं होता, लेकिन हम क्या करते हैं कि हाइपर लिंक देके इस पर हम वो भी कर सकते हैं। हाइपर लिंक देके जो है हम कोई वेबसाइट भी जो है पावर पॉइंट पे चला सकते हैं, उसमें सर्च कर सकते हैं, ब्राउज कर सकते हैं, उस पर हम डाल सकते हैं। यूट्यूब वीडियो भी हम प्ले कर सकते हैं। जो हम यहाँ पे ये जो वीडियो लगा हुआ है ये यूट्यूब का है, अभी इसको हम चला के दिखाते हैं। Preparing result of class, result बनाने के लिए हम पीपीटी नहीं प्रयोग करते हैं, रिजल्ट बनाने के लिए एक्सेल फाइल यूज होता है।
जो पावर पॉइंट एक्सेल है उसका यूज होता है एक्सेल। तो एम एस एक्सेल का प्रयोग जो होता है कोई रिजल्ट या इस तरह की चीज़ बनाने के लिए, वो तो माइक्रोसॉफ्ट का एक्सेल सॉफ्टवेयर यूज होता है। लेकिन पीपीटी बनाने में हम ब्राउजिंग या वेबसाइट भी कर सकते हैं। ये पूछ रहा है कि खाली जो है पॉसिबल क्या है, संभव क्या है। मेनली तो इसका काम है प्रेजेंटेशन बनाने का, लेकिन ये भी काम संभव है कि हम इससे जो है वेबसाइट भी ब्राउज कर सकते हैं और यूट्यूब का वीडियो भी चला सकते हैं। तो चलिए एक वीडियो हम चला के देख लेते हैं। ये जो वीडियो चल रहा है ये इंटरनेट अगर इस पर है नहीं, इंटरनेट होता तो ये चलने लगता। ये यूट्यूब का वीडियो जो हमने एन बी एस का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है हिंदी का, उसको हमने डाल रखा है, आप लोग देखना चाहें तो वहाँ पे जाके देख सकते हैं। चलिए अगला वीडियो देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। All the data in a computer system is represented as, हमने कहा ना कि कंप्यूटर में कोई भी डेटा हो वो बाइनरी में काम करता है, जीरो और वन में, उसको और कुछ नहीं समझ में आता है। कंप्यूटर को सिर्फ जीरो और वन ही समझ में आता है, इसके अतिरिक्त वो कुछ नहीं समझता। आप उसको कुछ भी लिख दो, alpha A B C D E X Y, वो सब कुछ जीरो पहले डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट कर लेता है या बाइनरी में कन्वर्ट कर लेता है, जीरो और वन में कन्वर्ट कर लेता है पूरे इन्फॉर्मेशन को, उसी को समझता और कुछ नहीं समझता। तो ओनली टू नंबर्स को समझता है, जीरो और वन को। अल्फ़ाबेट या नंबर्स ये कुछ नहीं समझता, नंबर्स अल्फ़ाबेट सिंबल्स कुछ नहीं समझता, अल्फ़ाबेट लैंग्वेज अपियर इन ये सब कुछ नहीं समझता, सिर्फ दो ही चीज़ को समझता है, जीरो और वन को। वही राइट आंसर हो गया। चलिए आज की वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है कि ये डिसरप्टिव प्रोग्राम कह रहा कि एक विध्वंसकारी, एक खतरनाक, एक हानिकारक प्रोग्राम जो कि स्प्रेड करता है, फैलता है, प्रोग्राम टू प्रोग्राम, एक प्रोग्राम से दूसरे प्रोग्राम में फैल जाता है या फिर ये एक डिस्क से दूसरे डिस्क में फैल जाता है, उसको क्या कहते हैं? टाइम बम तो है नहीं, ट्रोजन हॉर्स भी नहीं इसको कहते हैं, टाइम रिलेटेड बम भी नहीं कहते हैं, इसको वायरस कहते हैं। सिंपल सा वायरस होता है, डिसरप्टिव होता ही है, हम सभी जानते हैं, खतरनाक प्रोग्राम्स होते हैं, हानिकारक प्रोग्राम्स होते हैं। ये फाइल टू फाइल भी फैल सकते हैं, प्रोग्राम एक प्रोग्राम से दूसरे प्रोग्राम में भी फैल सकते हैं, एक डिस्क से दूसरे डिस्क में फैल सकते हैं, एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में फैल सकते हैं, उसको वायरस कहते हैं, कंप्यूटर वायरस उसको कहा जाता है। इसका पूरा अगर आप लोगों ने वीडियो अगर तक देख लिया तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आप लोगों को इसका पीडीएफ डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में जाके इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं।